इस संसार में भाई बहन के रिष्टी को सबसे पवित्र रिष्था माना गया है शायद ऐसा कोई रिष्था होगा जो इतना पवित्र होगा अगर हिंदु धर्म में देखा जाए तो भाई दूज भाई बहनों का सबसे पवित्र तेवार माना जाता है जो कि 39 अक्टूबर को मनाया जाना है इस तैवार पर भाई बहनों को भाई या दूज के तैवार का बेसबरी से इंतजार रहता है भाई दूज के दिन बहन अपने भाई के माथे परते लग लगाती है और ये तैवार दिवाली से ठीक दो दिन बाद मनाया जाता है जो कि भाई बहन के रिष्टे के प्रेम को दर्शाता है भाई दूज के दिन एक बहन अपने भाई के लिए खुश्यों की प्रातना करती है उसकी लंबी उम्र के लिए प्रातना करती है उसकी तरक्की के लिए दूआ करती है लेकिन इसी के साथ अगर भाई दूज के दिन लड़कियां बहने कुछ उपाई कर लें तो उनकी इस उपाई से उनके भाईयों की उम्र लंबी हो सकती है उनके भाईयों को तरक्की मिल सकती है चलिए आज हम आपको ऐसे ही कुछ चुपाईयों के बारे में बताने जा रहे हैं जो की आपके भाई के लिए बहुत ही अच्छे शादित होने वाले हैं तो आपको करना क्या है भाई दूज के दिन भाई की लंबे उम्र की कामना करती है तो इसके लिए आपको भाई को टीका करने के बाद रोली और अक्षत पर टीका लगाना चाहिए और उनकी आरती करनी चाहिए उसके बाद भाई की हंतेली पर चावल का घोल रख कर उसके उपर सिंदूर और पांस उपारी का सिक्का रखना चाहिए बहनों को इस पात का खास खयाल रखना चाहिए कि भाई दूज के दिन यमराज की भी पूजा करनी जरूरी है आप शाम के समय चौकट पर बत्ती वाला दीपक जलाएं और इस दीपक को रखते समय आप अपने भाई की लंबे उम्र की कामना जरूर करें भाई दूज के दिन बहनों को यमना नदी के सनान अवश्य करने चाहिए अगर इस दिन बहन यमना नदी में सनान कर लेती है तो इसे बहुत ही शुब माना जाता है तो वहीं भाईदूश के दिन अपने हाथों से खुद खाना बना कर इस दिन बहनों को अपने भाईव को खिलाना चाहिए भाईदूश के दिन अपनी बहन को भाई उपहार के रूप में अपने साम मर्थ या निसार कुछ उपहार भी दे सकते हैं और हमेशा बहनों को अपनी भाई की लंबे उम्ड और उनकी तरक्की के लिए रात्ना करने चाहिए तो कुछ ऐसा होता है भाई दूज का ये पावन तहवाग और अगर बहने ये कुछ काम कर ले तो उनके भाईयों की उम्डे लंबे हो सकती है नेक्स तना इन स्वेच्छ वल से आरती कि पूँए